आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
Hello everyone, आज का हमारा क्वेश्चन है how will you compute the amount payable to deceased partner. जो डिसीज्ड partner है उसे हमें कितना अमाउंट पे करना है, आप कैसे फाइंड आउट करेंगे? तो इसके लिए हम बनाएंगे उसका कैपिटल अकाउंट। क्या बनाएंगे? कैपिटल अकाउंट। ओके, तो उसमें बेसिकली हमारे पास दो साइड्स होंगी, that is debit side and credit side. Okay, तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले तो हमें उसको देना है बैलेंस ऑफ कैपिटल, जितना भी उसका बैलेंस होगा कैपिटल का, क्योंकि अब partner जा रहा है तो उसको उसकी सेटलमेंट करनी है हमें, ठीक है। Next is share in profit, अगर कोई भी प्रॉफिट पड़ा है अनडिस्ट्रीब्यूटेड तो वो उसमें इसका शेयर जितना भी होगा वो। रीवैल्यूएशन प्रॉफिट, अगर रीवैल्यूएशन का प्रॉफिट है तो इसका जितना भी शेयर है वो हम क्रेडिट कर देंगे। इंटरेस्ट ऑन कैपिटल, अगर इसका इंटरेस्ट बनता है कैपिटल पे तो वो मतलब बेसिकली जो भी हमें उसको देना है वो हमने क्रेडिट कर देना है, ठीक है। और रिजर्व्स, जो भी रिजर्व्स हैं और जो भी अनडिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट है उसमें जितना भी इसका पार्ट बनता है वो हम क्रेडिट कर देंगे। ओके, और डेबिट किससे करेंगे, जो जो हमने उससे बेसिकली लेना है, जो कम कर देगा उसके कैपिटल को, that is drawings, अगर उसने कोई ड्राइंग्स की हैं। Next is interest on drawings, interest on drawings, या फिर अगर रीवैल्यूएशन का लॉस है तो उसका जितना भी शेयर बनता है वो हम डेबिट कर देंगे, रिवैल्यूएशन का लॉस, बट उसका अपना शेयर जितना भी शेयर होगा उसका, ठीक है, पूरा प्रॉफिट नहीं, because पूरा शेयर तो बाकी सब में डिस्ट्रीब्यूट होता है ना, ये तो जितना भी उसका शेयर है हम इस तरीके से क्या करेंगे, अब ये अमाउंट हमें बता देगा कि उसका कितना अमाउंट बनता है, फिर उसमें से इस अमाउंट को लेस कर देंगे तो हमारे पास आ जाएगा amount payable to, amount payable to deceased partner, कि उसे कितना पैसा देना है। Okay, thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।